रूस युक्रेन युद्ध जैसे जैसे आगे बढ़ता जा रहा है वैसे वैसे विद्ध्वन्स के नए नए रिकॉर्ड बन रहे हैं युक्रेन अभी तक रूसी कबजे वाले इलाकों को छुणाने की जद्धो जहद में लगा हुआ है हाला कि कुछ इलाकों में युक्रेन को सफलता भी मिली है लेकिन इस सब के बीच अब ऐसा लग रहा है कि युक्रेन के राश्टपती व्लादमिर जैलेंस्की अपने ही घर में गिर गए हैं दरसल युक्रेन के पूर्व दो राश्पतियों के सलाकार रहे अर्थशास्त्री ओले सौस्किन ने जेलेंस्की पर बड़ा निशाना साधा है। सौस्किन का कहना है कि जेलेंस्की के अपरिपकु नेतुर्ट की वजह से युक्रेन में राश्ट्रिया आपदाई हुई है। जो युक्रेन की सैन्य सफलताओं के बारे में बात करता है। वो 1992 और 2000 के बीच ततकालीन युक्रेनी राश्ट्रपती लियोनित कुच्मा के सहयोगी रह चुके हैं। वहीं दूसरी तरफ राश्ट्रपती वलादमिर जलेंस्की ने दावा किया है कि वो और उनकी टीम पश्च्मी देशों के साथ मिलकर युक्रेन के लिए मजबूत चीजे तैयार कर रहे हैं। जलेंस्की ने आगे कहा कि दुनिया के सबसे मजबूत राश्ट की ओर युक्रेन ने एक और कदम उठाया है। वहीं दूसरी तरफ रूस के खिलाफ युक्रेन की जवाबी कारवाई में युक्रेन की सेना ने कई बड़े हमले किये हैं। युक्रेन ने डॉनबास की क्रीमिया से जोडने वाले पुल को तोड़ने के लिए इस सबसे ताकतवर सेन ने टुकडी को तैनात किया है। हाला कि रूस का दावा है कि युक्रेन अपने 43,000 से ज्यादा सेनिको को गवा चुका है और उसके 5,000 से ज्यादा भारी उपकरण भी तबाह हो चुके हैं। और उसे युद्ध में अभी तक कोई खास सफलता भी नहीं मिली है। हाला कि युक्रेन का कहना है कि उसने रूसी प्रमुक टिफेंस लाइन से कुछी दूरी पर बने कई गामों को अपने कब्जे में लिया है।